नमस्कार, मैं जनवक्ता शिवम गौतम और खबर अब Delhi से आ रही है कि Supreme Court ने आज Delhi सरकार को कड़ी फटकार लगाई है और इसकी वजह यह है कि कोरोना से मरने वाले लोगों के साथ उनकी जो डेड बॉडी के साथ Delhi के अंदर जो व्यवहार हो रहा है, Delhi के अस्पतालों में, खासकर Delhi सरकार के अस्पतालों में जो दुर्व्यवहार हो रहा है, उसको लेकर Supreme Court ने कहा है कि जानवरों से ज़्यादा बदतर हालत हो रही है आदमी की। और साथ ही साथ ये सब जो बातें हुई हैं इसकी दो वजह है। Supreme Court में पूर्व कानून मंत्री अश्विनी कुमार ने एक पत्र लिखा था, उससे पहले india टीवी ने एक वीडियो दिखाया था जिसमें एलएनजेपी अस्पताल के अंदर मरीज किस तरीके से रोते हुए नजर आ रहे थे, परिवार वाले रो रहे थे और सब के ऊपर सब रखे हुए थे, बड़ी दुर्गति थी और लाशों के साथ जो कुछ हो रहा था उसको देखकर Supreme Court ने ये अपनी टिप्पणी की है। और इसके साथ ही साथ Supreme Court ने चार राज्य सरकारों के मुख्य सचिवों को स्टेटस रिपोर्ट दाखिल करने का आदेश भी दे दिया है, जिनमें Delhi, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल और तमिलनाडु की सरकारें शामिल हैं। Supreme Court ने कहा है कि जिस तरीके से व्यवहार हो रहा है सरकारी अस्पतालों में और गृह मंत्रालय की जो गाइडलाइंस थी इन सबों को दफनाने या जलाने को लेकर उसका पालन क्यों नहीं किया जा रहा है। यानी कि सीधे तौर पर अब Supreme Court ने Kejriwal से ये पूछा है कि गृह मंत्रालय ने या फिर Amit Shah के मंत्रालय ने जो गाइडलाइंस जारी की थी उन्हें तुम लागू क्यों नहीं कर रहे हो। सीधे तौर पर Kejriwal अब एक बार फिर से एक्सपोज भी हुआ है और उसके मुंह पर एक करारा तमाचा भी लगा है, क्योंकि Kejriwal राजनीति करने की कोशिश कर रहा था और उसने ये कहा था कि Delhi के अस्पतालों में केवल Delhi वालों का इलाज होगा, लेकिन यहाँ Supreme Court ने जो सवाल उठाए हैं उनका जवाब Kejriwal के पास नहीं है। Supreme Court ने पूछा है कि अगर कोई व्यक्ति कोरोना से मर रहा है तो उसके परिवार वालों को उसकी सूचना क्यों नहीं दी जा रही है, उन सबों का सही तरीके से सम्मानपूर्वक क्यों निस्तारण नहीं किया जा रहा है, और इसके लिए अगर वो लोग अंतिम संस्कार में आना चाहते हैं, पास दूर से ही उसको देखना चाहते हैं, तो उसकी इजाज़त क्यों नहीं दी जा रही है, उनको बगैर बताए ही सबों का गलत तरीके से निस्तारण क्यों किया जा रहा है, ये सीधे तौर पर पूछा है। और Supreme Court ने कहा है कि एलएनजेपी का जो उदाहरण है उसके जो वीडियो सामने आ रहे हैं वो बहुत ही चिंताजनक हैं। और इसी के आगे Supreme Court कहता है कि डेड बॉडी के साथ में जिस तरीके से मरीजों का साथ में भी डेड बॉडी पड़ी हुई है, एक के ऊपर एक डेड बॉडी पड़ी हुई है, तो ये क्या है, ये किस तरीके की जो व्यवस्था है Delhi सरकार कर रही है। और एक तरफ Delhi सरकार ये दावा कर रही है कि अस्पतालों में बेड खाली है, लेकिन बेड कहाँ है ये पता नहीं चल रहा है। इसको लेकर लोगों की शिकायतें भी आ रही थी कि ऐप पर तो बेड दिखाई दे रहे हैं लेकिन अस्पताल में जाने पर बेड नहीं मिलते, और अगर वेटिंग में नाम होता है तो निश्चित तौर पर कई जगह तो रिश्वत तक मांगी जा रही है। Delhi सरकार क्या कर रही है?
Kejriwal ये कहता था कि लोगों को अस्पताल आने की जरूरत नहीं है, घरों में ही इलाज हो जाएगा। लेकिन अब जिस तरीके से उसने ये दावे किए थे कि 2000 बेड हम लोगों ने खाली करा रखे हैं, 2000 बेड रेडी है, तो क्या ये सब ड्रामा हो रहा था, दिखावा हो रहा था? आगे Supreme Court ने ये पूछा है कि Delhi के अंदर जो टेस्ट है कोरोना के, उनके कम क्यों किया जा रहा है, उनकी क्षमता के आधार पर क्यों नहीं किया जा रहा है? क्या Delhi और मुंबई जैसे शहर इन टेस्टों को कम करके अपना जो फिगर है, अपना जो आंकड़ा है, उसको कम रखना चाहते हैं? सीधे तौर पर आज जो बात पहले राजनीतिक पार्टियां उठा रही थी, जो सामान्य लोग उठा रहे थे, सोशल मीडिया उठा रहा था, उसको अब Supreme Court ने पूछ लिया है अरविंद Kejriwal से कि Delhi में कम टेस्ट करके क्या Kejriwal अपने आंकड़ों को कम रखना चाहते हैं? वो ये नहीं दिखाना चाहते कि Delhi के जो मामले हैं वो पूरे देश में किस नंबर पर हैं। और इसी वजह से इससे पहले भी Kejriwal पर आरोप लगे थे कि Delhi में अब तक जो मृतकों की संख्या बताई जा रही है वो 1000 के आसपास बताई जा रही है, जबकि विपक्षी पार्टियां और तमाम जो अदर एजेंसी हैं, तमाम पत्रकार भी ये सवाल उठा चुके हैं कि कोरोना प्रोटोकॉल के तहत Delhi में जो शवों का निस्तारण अब तक हुआ है उसकी संख्या 2000 से ऊपर जा चुकी है। लेकिन अभी भी Delhi सरकार जो आंकड़ा बता रही है मृतकों का वो एक हज़ार पिचासी का, यानी कि सीधे तौर पर कहीं ना कहीं Delhi सरकार अपनी जो चेहरा है उसको छुपाने की कोशिश कर रही है, अपनी गलतियों को छुपाने की कोशिश कर रही है। अगर Delhi में टोटल मामलों की बात की जाए तो आज की डेट में चौंतीस हज़ार छः सौ सतासी मामले Delhi में सामने आ चुके हैं, जिसमें से बीस हज़ार आठ सौ इकहत्तर एक्टिव केसेस हैं और बारह हज़ार सात सौ इकतीस लोग ठीक हो चुके हैं। अगर ठीक होने वालों का आंकड़ा दूसरे राज्यों से तुलना करें तो Delhi में ये 33% के आसपास दिखता है, जबकि अन्य राज्यों में कहीं-कहीं ये 50% से ऊपर भी है। कुछ लोग कहते हैं कि Delhi की बातें हो रही हैं, Delhi पर सवाल उठ रहे हैं, तो गुजरात पर क्यों नहीं? गुजरात में ठीक होने वालों का आंकड़ा 50% के आसपास है, जबकि Delhi में 33% के आसपास है, जबकि, जबकि Delhi में भारत के सबसे ज़्यादा अच्छे अस्पताल अगर कहीं हैं तो वो एक शहर है Delhi. ऐसी स्थिति में भी ये आंकड़े बहुत ज़्यादा चौंकाने वाले हैं। और Supreme Court ने जो कहा है कि टेस्ट का जो संख्या है, उसको क्षमता है, उसको बढ़ाने की बजाय Delhi सरकार उसको कम कर रही है। उनकी जो रिपोर्ट आ रही है उसको भी अगर ढंग से स्टडी किया जाए तो उसमें भी जितने टेस्ट रोज होते हैं हो रहे हैं Delhi के अंदर, उनमें से 33% के करीब पॉजिटिव मामले पाए जा रहे हैं। यानी कि अगर ये टेस्ट की संख्या दुगनी कर दी जाती है तो निश्चित तौर पर Delhi में मरीजों की संख्या भी दुगनी हो जाएगी। इसी वजह से Kejriwal सरकार कम से कम टेस्ट कराने की कोशिश कर रही है, उसकी रिपोर्ट्स को भी डिले कर रही है। सीधे तौर पर ये अपनी नाकामियों को छुपाने की अरविंद Kejriwal की सरकार की एक बहुत ही घिनौनी साजिश है। Kejriwal हो या उसका नायब मनीष सिसोदिया हो, जिस तरीके से जो एलजी अनिल बैजल ने एक आदेश जारी किया था कि Delhi के बाहर के लोग भी Delhi में इलाज करा पाएंगे, उसको लेकर कितनी बड़ी राजनीति कर रहे थे। और मनीष सिसोदिया ने तो पूरे देश को डराने की कोशिश की थी और उसने ये दावा किया था कि 31 जुलाई तक अकेले Delhi के अंदर ही साढ़े पाँच लाख मरीज हो जाएंगे कोरोना के।
उसने तो लक्ष्य दिया था कि 31 जून तक ये जो आंकड़ा है ये करीब करीब दो लाख के आसपास पहुंच जाएगा। तो सीधे तौर पर ये लोग बातें करके या डर पैदा करके या अफवाहें पैदा करके जनता को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं, जनता को भ्रमित करने की कोशिश कर रहे हैं और ये संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर आपको सुरक्षित रहना है, स्वस्थ रहना है तो आप Delhi छोड़कर चले जाइए। जैसा कि शुरुआत में जब पहला लॉकडाउन लगा था तब भी Arvind Kejriwal की पार्टी के तमाम छुटभैये नेताओं ने जगह जगह पर जहां भी प्रवासी मजदूर रहा करते थे Delhi के अंदर, वहां अफवाह फैला दी थी कि Delhi में कोरोना से बहुत ज़्यादा भयानक स्थिति होने वाली है, ये कोरोना तीन महीने से ज़्यादा चलने वाला है, छः महीने चलने वाला है, सबके काम धंधे बंद हो जाएंगे, इसलिए अच्छा है कि आप लोग गाँव की तरफ चले जाएं। और उसका नतीजा ये हुआ था कि Delhi के बॉर्डर्स पर, खासकर आनंद विहार पर लाखों लोग इकट्ठा हो गए थे जो यूपी बिहार जाना चाहते थे और बाद में स्थिति बहुत ज़्यादा बिगड़ने लगी थी, जिसको देखते हुए पड़ोसी राज्य uttar pradesh के मुख्यमंत्री ने हजारों बस लगाई थी और उन मजदूरों को वहां से निकाला था। तो सीधे तौर पर ये लोग अफवाह की राजनीति करके अपना उल्लू सीधा करना चाहते हैं। कोरोना के नाम पर भी ये घपले करने से बाज नहीं आ रहे हैं, लेकिन आज जिस तरीके से Supreme Court ने इन लोगों को कड़ी फटकार लगाई है और सीधे तौर पर निर्देश दिए हैं कि जो केंद्र सरकार के गृह मंत्रालय के जो आदेश हैं, जो प्रोसीजर है, उसको सभी राज्यों को फॉलो करना चाहिए। इसी कड़ी में पश्चिम बंगाल को लेकर भी एक वीडियो सामने आ रहा है कि वहां पर लाशों को घसीटते हुए वीडियो में दिखाया जा रहा है। आठ से दस लाशों को इस तरीके से घसीटा गया है, जिसको लेकर पश्चिम बंगाल की सरकार का बयान आया है कि ये लोग कोरोना से नहीं मरे हैं, लेकिन अगर कोरोना से भी नहीं भी मरे हैं तब भी किसी की लाश के साथ ऐसी दुर्गति कैसे हो सकती है, कैसे आप एक मृतक व्यक्ति का इस तरीके से अपमान कर सकते हैं, उसकी शरीर है उसको इस तरीके से आप जानवर की तरह बदसलूकी कर सकते हैं। और यही बात आज Supreme Court ने भी कही है। दूसरी तरफ महाराष्ट्र की अगर बात की जाए तो महाराष्ट्र में भी तमाम मामले बढ़ रहे हैं और इसको लेकर कई अफवाहें भी चल रही हैं। लोग ये अंदाज़ा लगा रहे हैं कि महाराष्ट्र में शायद लॉकडाउन दोबारा से लगेगा, लेकिन इसको लेकर uddhav thackeray ने यह कह दिया है कि लॉकडाउन तो दोबारा नहीं लगेगा, लेकिन अभी तक जो आंकड़े महाराष्ट्र के आए हैं वो महाराष्ट्र अभी भी पहले नंबर पर बना हुआ है। सतानवे हज़ार छः सौ अड़तालीस केसेज आज तक महाराष्ट्र में आ चुके हैं, जिसमें से सैंतालीस हज़ार नौ सौ अस्सी यानी कि लगभग आधे केसेज एक्टिव हैं और छियालीस हज़ार मरीज ठीक हो चुके हैं। अगर बात की जाए महाराष्ट्र और Delhi की, तो Delhi से अच्छा जो रिकवरी रेट है वो महाराष्ट्र का है, जबकि वहाँ सबसे ज़्यादा मामले हैं। तो इस मामले में भी Delhi फेल होती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि Delhi में ठीक होने वाले मरीजों का जो दर है वो तैंतीस प्रतिशत के आसपास है, जबकि महाराष्ट्र जैसे प्रदेश में भी जहां के मरीज़ बहुत ज़्यादा हैं, व्यवस्थाएं हुई उस तरीके से नहीं हो पाई हैं, प्रशासन को लेकर सवाल उठते रहे हैं, वो भी Delhi से कहीं आगे खड़े हुए हैं। सीधे तौर पर ये Delhi को अब एक आईना दिखाया गया है आंकड़ों के द्वारा भी और Supreme Court के द्वारा भी। और जो Kejriwal अब तक केंद्र सरकार पर सवाल उठाने की कोशिश कर रहा था, एलजी के ऊपर सवाल उठाने की कोशिश कर रहा था और दूसरी पार्टियों को गाली देने की कोशिश कर रहा था। उसके जो छुटभैया नेता थे वो भी तमाम तरीके की उलझलूल बातें कर रहे थे। अब उनको अक्ल आ जानी चाहिए और Delhi के जिन लोगों ने उसे बिजली फ्री, पानी फ्री के चक्कर में जिता दिया है, कम से कम उनका ख्याल तो इसे रखना चाहिए और अफवाहें फैलाने की बजाय इसे अस्पतालों की व्यवस्था को दुरुस्त करने की जरूरत है। पहले जिस तरीके से Kejriwal ने मोहल्ला क्लिनिक के नाम पर तमाम घपले किए, सरकारी अस्पतालों की दुर्गति होती रही और मोहल्ला क्लिनिकों के नाम पर Kejriwal अपनी पार्टी के लोगों को फायदा पहुंचाता रहा और उसका खामियाजा आज इस कोरोना के रूप में देखने को मिल रहा है। और अगर पूरे देश की बात की जाए तो कोरोना के जो सबसे ज़्यादा मरीज हैं वो चार महानगरों में ही हैं, वो हैं Delhi, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई। अगर इन महानगरों की, पूरे देश में 10 महानगरों की बात की जाए तो करीब करीब 70 से 80 प्रतिशत मरीज इन 10 महानगरों में आते हैं। निश्चित तौर पर ये जो बीमारी है महानगरों में ज़्यादा फैली है, क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग का उतना पालन महानगरों में नहीं हो पाता है। और Kejriwal ने तो जिस तरीके से बसों को फिर से खोला और बसों में जो फ्री की इसने एक चाशनी बांट रखी थी, लड्डू बांट रखे थे, अभी वो महिलाओं के फ्री के नाम पर बसों में महिलाएं फ्री चल रही हैं, जिसकी वजह से बसों में भीड़ देखने को मिल रही है। और इसी वजह से जो लोग पैसे खर्च करके भी बस से जाना चाहते हैं उनको जगह नहीं मिल रही, क्योंकि दस बीस सीटें अलाउ हैं और उसमें से 10 से 15 सीटों पर फ्री के चक्कर में महिलाएं बैठ जाती है। तो सीधे तौर पर Kejriwal ने जब शराब की दुकानें खोली थी, आज भी शराब की दुकानों पर भीड़ लगी रहती है, कोई सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से कोरोना बहुत तेजी के साथ Delhi में फैल रहा है। और इसको रोकने के लिए जो आज Supreme Court का आदेश आया है, लगता है कि Kejriwal अब उस आदेश को मानते हुए कुछ अपने आप में सुधार करेगा, प्रशासन में सुधार करेगा। और अगर ऐसा नहीं करता है तो निश्चित तौर पर Kejriwal सरकार पर संकट पैदा हो जाएगा, क्योंकि Supreme Court के आदेश को न पालने का मतलब है संवैधानिक संकट पैदा होना। जय हिंद, जय भारत।